So hey guys welcome back to my channel और आज का वीडियो होने वाला है what I eat in a day और ये स्पेशली breast feeding mothers के लिए वीडियो है। सो, मैं जो पूरा दिन जो खाती हूँ वो मैं ध्यान में रख के खाती हूँ कि uh, मेरे बेबी को बहुत अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिले। सो, ये मैं कोई वेट लॉस डाइट नहीं बता रही हूँ। मैं जो फॉलो कर रही हूँ और मैंने टू वीक्स में two K two to three K मैंने वेट uh, कम किया है और हेल्दी खाना खाकर मतलब मैंने कोई स्ट्रिक्टली डाइट फॉलो नहीं की है। तो अभी मैं डाइट कर भी नहीं सकती हूँ कि भूख भी लगती है आप breast feeding करवाते हो तो बहुत भूख लगती है और वो कंट्रोल भी नहीं होता है और अगर आप कंट्रोल करोगे तो आपका मिल्क प्रोडक्शन बहुत कम हो जाएगा। इसीलिए मैं वो सब चीज़ें ध्यान में रख के और मैंने बहुत सारे अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट करके ये डाइट मैं फॉलो कर रही हूँ। और एकदम स्ट्रिक्ट डाइट नहीं मैं जैसा आपके आपको बताया, अगर आप सोच रहे हो कि ये वेट लॉस के लिए है तो बिल्कुल नहीं, बट हाँ इससे वेट कंट्रोल ज़रूर होगा। तो मेरा वेट ना बढ़े और धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा कम हो इसीलिए मैं स्लोली स्लोली ये डाइट फॉलो कर रही हूँ अभी। कुछ कुछ मैं चेंजेस भी लेकर आऊँगी। अभी मुझे ये वर्क कर रही है वाली डाइट तो मैं ये वाली फॉलो कर रही हूँ। Without much further delay let's get started.
सो, सुबह उठते ही मैं सबसे पहले वार्म वाटर लेती हूँ। दो से तीन ग्लास मैं वार्म वाटर पीती हूँ और उसमें मैं कुछ भी ऐड नहीं करती फ़िलहाल अभी। और कोई भी सीजनल फ्रूट इसके बाद मैं खाती हूँ और तीन यहाँ पे बॉयल्ड एग और इसमें से एक एग मैं फुल लेती हूँ बाकी का वाइट पार्ट लेती हूँ। कभी कभी मैं इसमें ब्लैक पेपर और सॉल्ट भी ब्लैक सॉल्ट भी मिक्स कर लेती हूँ। ये आप स्किप भी कर सकते हो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप चाहो तो हल्का सा लाल मिर्च भी डाल सकते हो बट कहते हैं ना मिर्च वगैरह ज़्यादा नहीं खाना चाहिए ब्रेस्ट फ़ीड के टाइम पे, क्योंकि बेबी को कॉलिक का प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए सो ये मेरा होलसम मील हो जाता है प्री ब्रेकफास्ट के मतलब ब्रेकफास्ट के पहले ये मेरा प्री ब्रेकफास्ट मील हो जाता है। इसके बाद मैं एक फुल ग्लास मिल्क का लेती हूँ। ये एक्चुअली कप है, ये पूरा फुल भर के लेती हूँ मैं। इसमें कोई भी प्रोटीन प्रोटीन पाउडर मैं ऐड कर लेती हूँ। और साथ में मैं एक ड्राई फ्रूट का लड्डू लेती हूँ जिसमें गुड़ काफ़ी कम है। तो ब्रेकफास्ट में आज मैं प्रिपेयर कर रही हूँ पनीर के पराठे। तो कभी मैं बना लेती हूँ, कभी मम्मी बना देती है। तो आज वीडियो शूट करना था तो मैंने ही बना लिया। सो यहाँ पे मैं पनीर को क्रश कर रही हूँ और ये काफ़ी हेल्दी ऑप्शन होता है मॉर्निंग में जिसमें सिर्फ मैं एक ही पराठा खाती हूँ इसका। और कभी कभी मैं इस पराठा, कभी मैं गोभी का पराठा या फिर अगर पराठा खाने का मन नहीं है तो थोड़ा सा एक बाउल मैं पोहा या फिर मैं उपमा ले लेती हूँ या फिर कोई भी चिला, बेसन का चिला अवॉइड करती हूँ क्योंकि उससे एसिडिटी होती है, जिसमें बेबी को प्रॉब्लम हो सकता है। सो मैं कभी सूजी का चिला वगैरह खा लेती हूँ। और यहाँ पे मैंने अजवाइन भी डाला है ताकि एसिडिटी का दिक्कत ना हो और साथ में मैंने ज़रा सा लाल मिर्च डाला है क्योंकि बट ये इतना तीखा नहीं है लाल मिर्च, इसलिए मैंने थोड़ा टेस्ट के लिए डाल दिया और थोड़ा सा सॉल्ट, ब्लैक सॉल्ट।
तो यहाँ पे मैं ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ, वो भी ना के बराबर आ, क्योंकि मुझे मैं मेरा जो पराठा रहता है ना वो रोटी की तरह ही दिखता है, पराठा दिखता ही नहीं है। मैं बहुत कम ऑलिव ऑयल यूज़ करती हूँ। आप चाहो थोड़ा सा घी या बटर यूज़ कर सकते हो। ऑलिव ऑयल मैं न्यूट्री ग्लो का यूज़ करती हूँ जो मैंने अमेज़ोन से मंगाया था और मैं काफ़ी टाइम से इसे यूज़ कर रही हूँ। इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा और काफ़ी हेल्दी है। तो अगर आपको हेल्दी ऑप्शन चाहिए तो ऑलिव ऑयल बेस्ट है। वैसे तो आप घी भी खा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद मैं एक पराठा खाने के बाद मैं यहाँ पे कॉफ़ी ले रही हूँ। कॉफ़ी मैंने एक चुटकी सा बस मैंने शुगर डाला है, अभी एकदम से कंट्रोल नहीं हो रहा है, थोड़ा सा शुगर ले लेती हूँ मैं। तो लंच में मैंने यहाँ पे एक रोटी और ये थोड़ी सी मैं कड़क रोटी खाती हूँ इसलिए इसका दिया ऐसे दिख रही है। और साथ में कोई भी सब्ज़ी जो भी बनी होती है, कोई भी ग्रीन वेजिटेबल ले लेती हूँ और खूब सारा सैलेड एक प्लेट भर के लेती हूँ मैं यहाँ पे। और इसके बाद इवनिंग में चार बजे के आसपास मैं इवनिंग स्नैक लेती हूँ, जिसमें मैं ढेर सारा नट्स लेती हूँ और इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स आ जाते हैं जो भी अवेलेबल रहते हैं। साथ में चाय विदाउट शुगर लेती हूँ और वो भी वन थर्ड, मतलब मैं हाफ़ कप भी नहीं लेती हूँ, एकदम वन थर्ड लेती हूँ। आप चाहो तो चाय स्किप कर सकते हो, मैं तो कहती हूँ अगर आप चाय को छोड़ सकते हो तो छोड़ भी सकते हो, मुझे कंट्रोल नहीं हो रहा तो मैं यहाँ पे चाय ले लेती हूँ थोड़ा सा। डिनर में मैं थोड़ा सा प्रोटीन ऐड करती हूँ, तो कभी मैं एग भुजी या फिर कभी पालक की पनीर खा लेती हूँ, मतलब पनीर पालक, और ये भी बहुत सिंपल सा विदाउट शुगर, और एक रोटी लेती हूँ। सो गाइज़ ये था what I eat in a day, जो भी मैं खाती हूँ, और आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। So thank you for watching.